Welcome back students. आज हम अपनी plus two class English elective के novel pride and prejudice, जिसको कि jane austen ने लिखा हुआ है, इस novel के हम फोर्थ chapter की comprehensive explanation with analysis cover करेंगे। ये सारी explanation और analysis कवर करने के बाद मैंने आपके लिए chapter 4 के टेक्स्ट के ऊपर बना हुआ एक quiz भी आपको प्रोवाइड किया हुआ है, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये वीडियो इस novel की सीरीज़ का हमारा चौथा वीडियो होगा। स्टूडेंट, मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम ऑलरेडी इस novel के पहले तीन चैप्टर्स की स्टडी कवर कर चुके हैं। जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, मैंने इन सभी तीन चैप्टर्स के टेक्स्ट को बहुत ही इजी लैंग्वेज में आपके लिए एक्सप्लेन किया है। टेक्स्ट की स्टडी करते हुए जितने भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स आए हैं, इडियम्स आए हैं या फ्रेजल वर्ब्स या डिफ़िकल्ट फ्रेजेस आए हैं, मैंने साथ ही उनके सिंपल मीनिंग्स तो लिखे ही हैं और उन्हें अच्छी तरह से एक्सप्लेन भी किया है। मुझे उम्मीद है कि आपने ये तीनों वीडियोस ज़रूर देखे होंगे। अगर आपके ये वीडियोस मिस हुए हैं तो मैं आपको वीडियो के टॉप राइट कॉर्नर पे इस novel की सीरीज़ पे बनी हुई प्लेलिस्ट का लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, जिस पे जाके आपको ये तीनों चैप्टर्स के वीडियोस मिल जाएंगे, जिनको देखने के बाद आप novel के फोर्थ chapter को कंटिन्यू अच्छी तरह से कर पाएंगे।
Love learning to lead at Deepak Sood Notes.
तो फोर्थ chapter है जी कि when Jane and Elizabeth were alone, the former, who had been cautious in her praise of Mr. Bingley before, expressed to her sister how very much she admired him. अब फोर्थ chapter जेन और एलिजाबेथ के साथ शुरू होता है। अब ये दोनों बेनेट डॉटर्स हैं जी, जेन बड़ी है, एलिजाबेथ उससे छोटी है। अब यहाँ पे फॉर्मर का मतलब है बच्चों जेन। एक्चुअली होता क्या है कि जब दो पर्सन्स का जिक्र आता है, अब जैसे जेन और एलिजाबेथ का इस पैराग्राफ में जिक्र आया है, तो जेन को हम फॉर्मर बोलेंगे और एलिजाबेथ को हम क्या बोलेंगे जी, latter, L A double T E R. Paragraph में जिसका जिक्र पहले है उसको हम फॉर्मर कहते हैं और उसका ऑपोजिट लाटर होता है जो पैराग्राफ में दूसरे पर्सन के लिए कहा जाता है। तब फॉर्मर मतलब जेन, जो कि अब तक बहुत ही कॉशियस नहीं है। कॉशियस का मतलब होता है बच्चों वेरी केयरफुल, किसमें, मिस्टर बिंगले की प्रेज करने में, उसकी प्रशंसा करने में। उन्होंने पहले मिस्टर बिंगले की इतनी खुलकर प्रेज नहीं की, लेकिन अब वो अपनी बहन को बता रही हैं कि वो मिस्टर बिंगले को कितना ज़्यादा एडमायर करती हैं या उसकी कितनी ज़्यादा रिस्पेक्ट करती हैं।
तो बच्चों, ये उन दिनों में था कि जो लड़कियाँ होती थी वो खुलकर ये बातें किसी के साथ शेयर नहीं करती थी कि उन्हें कौन अच्छा लगता है। पर्टिकुलर किसी लड़के के बारे में वो कभी खुल के बातें अपनी फैमिली के साथ नहीं करती थी। वो हमेशा ये बातें अपनी जो बहुत ही फास्ट फ्रेंड्स होती थी उनके साथ ही ये बातें शेयर करती थी। अब जेन और एलिजाबेथ, मैंने आपको पहले भी बताया था कि बहुत अच्छी फ्रेंड्स हैं। ये दोनों बहनें तो हैं, लेकिन इन दोनों बहनों का आपस में बहुत ज़्यादा प्यार है। इसी कारण करके जेन एलिजाबेथ को अब खुल के बता रही हैं कि वो मिस्टर बिंगले की कितनी ज़्यादा रिस्पेक्ट करती हैं। मैंने आपको बच्चों ये भी बताया था कि जेन ज़्यादा खुलकर बात नहीं करती और उसकी ये जो आदत है ये novel में एक इंसिडेंट का कारण भी बनती है, ये हम आगे देखेंगे। लेकिन आज वो एलिजाबेथ को अपने दिल की बातें बता रही हैं। He is just what a young man ought to be, said she. अब शी का मतलब यहाँ जेन से है, तो जेन बोलती हैं कि वो एक ऐसा यंग मैन है, नौजवान पर्सन है, जैसा कि होना चाहिए। अब यहाँ पे बच्चों ought to modal verb use हुई है। ये मॉडल वर्ब हम तब यूज़ करते हैं जब हम कोई बात जोर दे के कहें कि ऐसा होना ही चाहिए, तो वहाँ पे ऑट टू या कभी-कभी हम बच्चों शुड भी यूज़ कर लेते हैं। ऑट टू थोड़ा फॉर्मल यूज़ होता है। और आगे वो मिस्टर बिंगले की क्वालिटीज़ डिस्क्राइब कर रही हैं, तो ये सारी क्वालिटीज़ हम मिस्टर बिंगले के character sketch लिखने के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब वो मिस्टर बिंगले के लिए क्या बोल रही हैं? Sensible, good humoured, lively, and I never saw such happy manners, so much ease with such perfect good breeding. कि मिस्टर बिंगले सेंसिबल हैं जी। सेंसिबल मतलब उनको बात करने की सेंस है, पता है कि बात कैसे की जाती है। गुड ह्यूमर्ड है। गुड ह्यूमर्ड बच्चों उस इंसान के लिए यूज़ किया जाता है जब उसकी बातों में थोड़ा सा मजाक भी हो और वो मजाक हेल्दी किस्म का हो। याद कीजिए फर्स्ट chapter में मिसिस बेनेट ने अपनी एक लड़की लिडिया के लिए भी कहा था कि वो एक गुड ह्यूमर्ड गर्ल है, लेकिन उसका गुड ह्यूमर्ड हमें जल्दी पता चल गया था कि वो किस तरह का है। लेकिन यहाँ पे हमें पता है कि मिस्टर बिंगले वाकई गुड ह्यूमर्ड है, लाइवली हैं जी वो। लाइवली मतलब ये पहले भी बहुत बार आया है, लास्ट chapter में मिस्टर बिंगले के लिए भी यूज़ हुआ, एलिजाबेथ बेनेट के लिए भी ये वर्ड यूज़ हुआ था, जिसका मतलब होता है जी फुल ऑफ एनर्जी, एक ऐसा इंसान जो हमेशा एनर्जी भरपूर रहे, खुश रहे। And I never saw such happy manners, कि मैंने इतने अच्छे मैनर्स कभी किसी में नहीं देखे। सो मच ईज, ईज का मतलब ईजी गोइंग, ये पहले भी वर्ड आया था। एक ऐसा इंसान जिसके साथ आप जाके बड़ा ईजिली बात कर पाएँ। सच परफेक्ट गुड ब्रीडिंग। अब यहाँ पे ब्रीडिंग का मतलब बच्चों है एजुकेशन, कि उसकी एजुकेशन बहुत अच्छी हुई है, जो उसके मैनर से पता चलती है। अब इस पूरे पैराग्राफ में बच्चों जेन ने मिस्टर बिंगले की बहुत तारीफ की है, लेकिन दो बातें उसने मिस्टर बिंगले के लिए नहीं की जो उसकी मदर बोलती थी। एक बात तो उसकी मदर बोलती थी कि मिस्टर बिंगले बहुत हैंडसम है और दूसरा young man with large fortune कि वो बहुत वेल्दी हैं, पैसे वाले हैं। इस पूरे पैराग्राफ में जेन ने ना तो मिस्टर बिंगले की पैसे की तारीफ़ की है और ना ही उसके हैंडसम होने की तारीफ़ की है। लेकिन उसके सामने एलिजाबेथ बेनेट है तो वो क्या बोलती हैं? He is also handsome replied Elizabeth. अब एलिजाबेथ जवाब देती हैं कि वो हैंडसम भी है, गुड लुकिंग भी है, which a young man ought likewise to be if he possibly can. अब यहाँ पे एलिजाबेथ ने एक तरह के जेन की जो बात है उसको दोबारा रिपीट किया है। याद करो जेन ने क्या कहा था, उसने कहा था what a young man ought to be, उसने ये कहा था। अब एलिजाबेथ कह रही हैं which a young man ought likewise to be, कि जैसे एक यंग मैन को हैंडसम होना चाहिए वो वैसा भी है, इफ़ ही पॉसिबली कैन, अगर वो हो सके। इसका मतलब ये हुआ कि अगर वो सारी क्वालिटीज़ जो जेन ने मिस्टर बिंगले में बताई हैं उसके साथ अगर वो हैंडसम भी हो तो बात ही क्या। फिर वो आगे कहती हैं his character is thereby complete. तो इस तरह से मिस्टर बिंगले की जो पर्सनैलिटी है, करेक्टर का मतलब यहाँ पे बच्चों पर्सनैलिटी से है, वो कंप्लीट हो जाता है। देयर बाय का मतलब है इन दिस वे या इन दैट, कि अब मिस्टर बिंगले की पर्सनैलिटी कंप्लीट हो जाती है। वो सेंसिबल हैं, गुड ह्यूमर्ड हैं, लाइवली हैं, हैप्पी मैनर्स हैं और साथ ही साथ हैंडसम भी हैं। जेन कह रही हैं कि I was very much flattered by his asking me to dance a second time. मुझे बड़ी खुशी हुई। फ्लैटर्ड का मतलब होता है बच्चों to say nice things to someone. जब आप किसी के लिए अच्छी बातें बोलते हैं तब हम उसे फ्लैटर्ड कहते हैं। मुझे बड़ी खुशी हुई जब उसने मेरे साथ दोबारा डांस करने के लिए कहा। आपको याद होगा बच्चों, पार्टी में मिस्टर बिंगले और जेन ने दो बार डांस किया था। वही बात जेन यहाँ पे कर रही हैं। I did not expect such a compliment. मुझे इस तरह की कॉम्प्लीमेंट की आस नहीं थी। कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है बच्चों गुड वर्ड्स। जब हम किसी के लिए अच्छे वर्ड्स यूज़ करते हैं उसको हम कॉम्प्लीमेंट कहते हैं। अब यहाँ पे बच्चों जेन एक तरह से मिस्टर बिंगले को क्रेडिट दे रही हैं कि उन्होंने मेरे साथ आके दोबारा डांस किया, तो ये उनकी बहुत अच्छी बात है। हालांकि हम ये जानते हैं कि मिस्टर बिंगले ने जेन के साथ दोबारा डांस क्यों किया, इसका जवाब हमें थर्ड chapter में मिस्टर डार्सी के द्वारा मिल गया था, जब मिस्टर डार्सी ने कहा था कि जेन इस पार्टी की सबसे खूबसूरत लड़की हैं और इसकी हाँ में हाँ मिस्टर बिंगले ने भी मिलाई थी। तो हमें तो पता है कि मिस्टर बिंगले जेन की तरफ क्यों आए थे दोबारा। हमें ये भी पता है कि जेन की बात किससे हो रही है इस समय। ये बात हो रही है उसकी बहन एलिजाबेथ से, जिसको ये सारी बातें पता हैं, बहुत ही अच्छी ऑब्जर्वर हैं और इंटेलिजेंट है। Did not you, I did for you.
अब एलिजाबेथ कहती हैं कि क्या आपने कॉम्प्लीमेंट एक्सपेक्ट नहीं किया था? क्या आपको नहीं लग रहा था कि आपको कॉम्प्लीमेंट मिलेगा? अच्छा, मैंने तो आपके लिए ये एक्सपेक्ट किया था, मैंने तो सोचा था कि आपको कॉम्प्लीमेंट ज़रूर मिलेगा। But that is one great difference between us. परंतु यहाँ पे हमारे दोनों में एक यही बड़ा अंतर है। Compliments always take you by surprise and me never. कि जब आपको कॉम्प्लीमेंट मिलते हैं, कोई आपके बारे में गुड वर्ड्स बोलता है, आपको हमेशा हैरानी होती है। मुझे तो ऐसे कभी हैरानी नहीं होती। What could be more natural than his asking you again. इससे ज़्यादा और क्या हो सकता था कि अगर वो आपको आके दोबारा डांस के लिए ना पूछता। यहाँ पे हिज का मतलब मिस्टर बिंगले से है। He could not help seeing that you were about 5 times as pretty as every other woman in the room. वो आपको देखे बिना रह ही नहीं पाया क्योंकि आप उस रूम में जितनी भी लड़कियां थीं उनमें से आप 5 गुना ज़्यादा प्रिटी थी, ब्यूटीफुल थी। अब यहाँ पे बच्चों एक इडियम यूज़ हुआ है, could not help doing something. जब कोई पर्सन कोई काम करे बगैर रह नहीं पाता तब ये वाला हम इडियम फ्रेज यूज़ करते हैं। जैसे सपोज करो कि कोई इंसान फंक्शन में गया हो और वहाँ पे डांस चल रहा हो और वो डांस करे बिना रह ना पाए, तब हम वहाँ पे यूज़ करेंगे कि कैन नॉट हेल्प डांसिंग। अगर कोई हंसे बिना ना रहे तब हम यूज़ करते हैं कि कुड नॉट हेल्प लाफिंग। अब यहाँ पे मिस्टर बिंगले के लिए यूज़ हुआ है कुड नॉट हेल्प सीइंग, कि वो देखे बिना आपको रह नहीं पाया क्योंकि आप बहुत खूबसूरत थी। इस लाइन से हमें यह भी पता चलता है कि एलिजाबेथ जेन की ब्यूटी से ईर्ष्या नहीं करती, जैसे कि कई बार दो बहनों में हो जाती है कि बड़ी बहन मेरी बहुत खूबसूरत है, मैं तो नहीं हूँ, लेकिन एलिजाबेथ यहाँ पे जेन की खूबसूरती की तारीफ खुद कर रही है। No thanks to his gallantry for that. तो उसकी गैलेंट्री के लिए आप उसका जो थैंक्स कर रही हैं कि वो मेरे पास आया दूसरी बार डांस करने के लिए, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। गैलेंट्री का मतलब होता है बच्चों, वैसे तो क्रेज होता है, लेकिन यहाँ पे इसका मतलब क्रेज यूज़ नहीं हुआ, यहाँ पे इसका मतलब यूज़ हुआ है जी पोलाइट बिहेव विथ विमेन। जब कोई पुरुष बहुत अच्छा व्यवहार दिखाए स्त्रियों के साथ, तब वहाँ पे हम ये वर्ड यूज़ करते हैं कि उसने तुम्हारे साथ बड़ा अच्छा अपना बिहेव दिखाया तो उसको थैंक्स करने की ज़रूरत नहीं है। Well he certainly is very agreeable. हाँ वो एग्रीबल तो है। एग्रीबल शब्द बहुत बार यूज़ हुआ है, इसका मतलब मैंने आपको पहले भी बताया था, प्लेजेंट या गुड लुकिंग, कि वो गुड लुकिंग तो है। And I give you leave to like him, और अगर आप उसको पसंद करना चाहती हैं तो मैं ये बात आप पे छोड़ती हूँ। You have liked many a stupider person, आपने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे स्टूपिड पर्सन्स को लाइक किया है, मूर्ख इंसानों को आपने पसंद किया है।
ध्यान रखें कि यहाँ पे स्टूपिडर वर्ड यूज हुआ है, ये स्टूपिड की सेकंड डिग्री है। तो एलिजाबेथ जेन को ये कह रही हैं कि आपने अपनी ज़िंदगी में पहले भी स्टूपिड पर्सन्स लाइक किए हैं, तो अब आप अगर मिस्टर बिंगले को लाइक कर रहे हैं तो मैं ये बात आप पे छोड़ती हूँ। एक तरह से एलिजाबेथ मिस्टर बिंगले को स्टूपिड कह रही हैं। हमें यह भी पता है कि एलिजाबेथ बहुत अच्छी ऑब्जर्वर हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था। वो इंसानों के बारे में बहुत अच्छे अंदाजे लगाती हैं। कई बार उनके अंदाजे गलत भी होते हैं, लेकिन बहुत बार सही भी होते हैं। तो क्या मिस्टर बिंगले वाकई में स्टूपिड है? ये तो हमें बच्चों novel की अगली story में पता चलेगा। पहले भी आपने स्टूपिड पर्सन्स को लाइक किया है, तो पहले का मतलब क्या है? किस पर्सन की तरफ इशारा है एलिजाबेथ का? याद करें, मिसिस बेनेट ने पहले chapter में मिस्टर बेनेट को कहा था मिस्टर बिंगले जेन को ज़रूर पसंद करेंगे। तो जेन को बहुत पसंद करती हैं मिसिस बेनेट, और जेन भी मिसिस बेनेट के बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस में है। तो शायद यहाँ पे एलिजाबेथ का इशारा जेन और एलिजाबेथ दोनों की मदर मिसिस बेनेट की तरफ है। डियर लिजी, जेन बोलती हैं लिजी। अब आपको ये भी पता है बच्चों कि लिजी कहा जाता है एलिजाबेथ को, उसके फादर भी लिजी बोलते हैं और जेन भी एलिजाबेथ को प्यार से लिजी बोलते हैं। Oh, you are a great deal too apt you know to like people in general. अब ये लाइन एलिजाबेथ बोलती हैं। इस लाइन को समझने के लिए पहले हमें दो तीन बातों पे गौर करना चाहिए। एक तो यहाँ पे बच्चों इस लाइन में एक डिटर्मिनर यूज़ हुआ है अ ग्रेट डील, जिसका मतलब होता है लार्ज। अब यहाँ पे एक वर्ड यूज़ हुआ है आप्ट, एक्चुअली इसका मतलब है अप्रोप्रिएट। अप्रोप्रिएट का यहाँ पे मतलब है स्मार्ट, कि आप इतनी स्मार्ट हैं कि आप इतनी अच्छी हैं कि आप सभी आम लोगों को पसंद करती हैं। इस लाइन में बच्चों एक और ग्रामर की बात आई है जो आपके एग्जाम में पूछी जाती है, टू टू वाले सेंटेंसेस। याद कीजिए आप इनको सो that में कन्वर्ट करते हैं तो आप ये वाला सेंटेंस भी सो that में कन्वर्ट करके देखना। तो इस पूरी लाइन में डिटर्मिनर भी आया है जी और टू टू वाला कंजंक्शन भी आया है। तो बच्चों इन दोनों ग्रामर के टॉपिक्स डिटर्मिनर और टू टू वाले जो कंजंक्शंस हैं, इन दोनों को मैंने अपने वीडियोस में डिस्कस किया है। उम्मीद है आपने वो वाले वीडियोस भी ज़रूर देखे होंगे। You never see a fault in anybody, आप कभी भी किसी में कोई दोष नहीं देखते। एक्चुअली होता है बच्चों to find a fault. To find a fault का मतलब होता है कमी देखना। यहाँ पे टू सी अ फॉल्ट लिखा हुआ है, एक ही मतलब है कि किसी भी पर्सन में आपको कोई कमी नज़र नहीं आती। All the world are good and agreeable in your eyes, आपकी नज़रों में सारा संसार अच्छा है और बढ़िया है। एग्रीबल फिर आया है, एग्रीबल का मतलब प्लेजेंट। अच्छा, I never heard you speak ill of a human being in my life, मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में आपको कभी किसी पर्सन के बारे में बुरा बोलते नहीं सुना है। इल का मतलब यहाँ पे बैड है। तो फिर बदले में जेन क्या बोलती है, I would wish not to be hasty in censoring anyone, कि मैं कभी भी किसी पर्सन के बारे में अच्छा बुरा बोलने में रश नहीं करती। हेस्टी का मतलब होता है बच्चों जल्दबाजी करना, रश करना, और सेंसरिंग का मतलब होता है बच्चों क्रिटिसाइज़ करना। क्रिटिसाइज़ का मतलब अच्छा बुरा बोलना। कि मैं अपनी ज़िंदगी में कभी भी किसी पर्सन को अच्छा बुरा बोलने से गुरेज करती हूँ, but I always speak what I think, परंतु मैं जो सोचती हूँ वही बोलती। तो ये बातें जेन बोल रही है। तो बच्चों ये पूरा जो ऊपर पैरा आया है, इस पैराग्राफ में हमें जेन की करैक्टर्स की बहुत सारी बातें पता चलती हैं कि जेन असल मायने में एक अच्छी लड़की है, कि वो कभी भी किसी पर्सन के बारे में बुरा नहीं बोलती और जो दिल से सोचती हैं वही बोलती हैं। तो इस मायने में हम कह सकते हैं कि जेन एक ओनेस्ट टाइप ऑफ पर्सन है। ये सभी बातें हम जेन के character sketch में भी लिख सकते हैं। I know you do, मुझे पता है कि आप ऐसी ही हैं। And it is that which makes the wonder, लेकिन यही तो बात है जो असर डालती है। यहाँ पे एक और इडियम आया है मेक्स द वंडर। तो मेक्स द वंडर का मतलब होता है बच्चों to have good effects in something. With your good sense to be so honestly blind to the follies and nonsense of others. आपकी नेचर इतनी अच्छी है, यहाँ पे गुड सेंस का मतलब है बच्चों गुड नेचर, कि आप दूसरों की फॉलीज की तरफ और उनकी नॉनसेंस की तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती। ऑनेस्टली ब्लाइंड का मतलब कि आपको पता नहीं चलता। फॉलीज का मतलब हम बच्चों यहाँ पे कहेंगे मिस्टेक्स, और नॉनसेंस हम यहाँ पे कहेंगे मूर्खता, stupidity. Affectation of candour is common enough, इस लाइन को ज़रा ध्यान से समझें। अफेक्टेशन का मतलब होता है बच्चों शो ऑफ करना। जब हम किसी चीज़ के बारे में शो ऑफ करते हैं, उसको बढ़ा चढ़ा के बताते हैं, तब वहाँ पे हम ये वर्ड अफेक्टेशन यूज़ करते हैं। एक और वर्ड आया है कैंडर। कैंडर का मतलब होता है the quality of saying exactly what you think, कि जो आपके मन में है आप वही बात करें, उसको हम कैंडर कहते हैं। लेकिन इसकी शो ऑफ करना, इस चीज़ की शो ऑफ करना इज़ कॉमन एनफ, ये हमें आम दिख जाता है। यहाँ पे एलिजाबेथ ये कहना चाह रही हैं कि हमें चारों तरफ ज़्यादातर जो लोग मिलते हैं वो शो ऑफ करने वाले मिलते हैं, वो ये जताने की कोशिश करते हैं कि हम अंदर से बहुत अच्छे हैं। One meets with it everywhere, हम इन लोगों को हर जगह देख सकते हैं। But to be candid without ostentation और design, to take the good of everybody's character and make it still better and say nothing of the bad belongs to you alone. लेकिन बिना ऑस्टेंटेशन और डिज़ाइन के कैंडिड होना, कैंडिड का मतलब फिर वही है बच्चों, the quality of saying exactly what you think. Actually candour is a noun और जो कैंडिड है ये एडजेक्टिव होता है इसी नाउन का। अब यहाँ पे ऑस्टेंटेशन और डिज़ाइन शब्द आया, इसका मतलब होता है बच्चों शो ऑफ करना, वही बात आ गई, शो ही होना, शो ऑफ करना। But to be candid without ostentation और डिज़ाइन, इस तरह की शो ऑफ के बिना होना और हर एक पर्सन की पर्सनैलिटी में अच्छा देखना और उसको और अच्छा बना के बताना और उसके बारे में कभी भी बुरा मत बोलना, ऐसा मैंने सिर्फ एक ही इंसान को करते हुए देखा है और वो कौन है? You alone, वो सिर्फ आप हैं। इस लाइन में एलिजाबेथ जेन की एक बार फिर तारीफ करती हैं कि हमें अपने इर्द गिर्द सभी शोई पर्सन्स मिलते हैं, वो ऐसे होते नहीं हैं जैसे वो बनने की कोशिश करते हैं, लेकिन जेन आप ऐसा नहीं हैं। आप शो ऑफ नहीं करती, आप हर एक पर्सन में अच्छा ही देखती हैं, कभी बुरा नहीं देखती, लेकिन आप सिर्फ अकेली ही ऐसी पर्सन हैं। And so you like this man sister too do you? क्योंकि आप इस तरह की हैं तो मुझे लगता है कि आप इस पर्सन की सिस्टर को भी पसंद करती होंगी। अब this man का मतलब यहाँ पे क्या है बच्चों? मिस्टर बिंगले। तो आपको मिस्टर बिंगले की बहनें भी अच्छी लगी होंगी। Their manners are not equal to his. हालांकि उनके जो मैनर्स हैं, तौर तरीके हैं, व्यवहार है, वो मिस्टर बिंगले की तरह का नहीं है। स्टूडेंट्स, ये पैरा बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे novel का नाम क्या है? Pride and prejudice. याद कीजिए थर्ड chapter में मैंने आपको प्राइड के बारे में बता दिया था कि प्राइड किसने रिप्रेजेंट किया था, मिस्टर डार्सी ने पार्टी में, जब उन्होंने कहा था कि इस पूरी पार्टी में मेरे बराबर की लड़की कोई नहीं है। लेकिन इस पैराग्राफ में हमें प्रेजुडिस का पता चलता है और ये प्रेजुडिस दोनों बहनों में हमें देखने को मिलता है। हमें पता चला है कि जेन एक ऐसी लड़की है जिसको हर एक पर्सन अच्छा लगता है, उसमें कभी खराबी उसको नज़र नहीं आती। लेकिन एलिजाबेथ एक ऐसी पर्सन है जो हर एक पर्सन को दूसरे नज़रिए से देखती हैं। उनको मिस्टर बिंगले में भी कमी नज़र आ रही है और उनकी बहनों में भी कमी नज़र आ रही है। तो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि प्रेजुडिस को कौन रिप्रेजेंट यहाँ पे कर रहा है? एलिजाबेथ। लेकिन इसी पैरे में हमें रिवर्स प्रेजुडिस भी देखने को मिल रहा है। रिवर्स प्रेजुडिस का मतलब होता है कि जब हमें सभी कुछ अच्छा ही अच्छा लगे। तो रिवर्स प्रेजुडिस को कौन यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है जी? जेन, क्योंकि जेन को सभी पर्सन अच्छे लग रहे हैं।
स्टूडेंट्स, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं novel के जिस भी chapter को आपके साथ डिस्कस करता हूँ, तब मैं उस chapter के टेक्स्ट को समझाने के बाद उस टेक्स्ट के बेस पे एक quiz आपके साथ हमेशा शेयर करता हूँ। उस quiz में मैं वो सारे questions इंक्लूड करता हूँ जो questions आपको एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, जैसे true false, fill in the blanks, one word answer और करेक्ट द राइट ऑप्शंस। और ये quiz आपकी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद होता है। इस quiz का लिंक जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने उसको एनसर्कल किया है। जैसे ही आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करते हो, आप सीधे quiz पे पहुंच जाते हैं, जहां पर आपको ये सारे questions मिल जाते हैं। स्टूडेंट्स, आपने ये सभी क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और quiz को सबमिट करना है।
ऐसा करने से आपकी एग्जामिनेशन की तैयारी बहुत अच्छी तो होगी ही और साथ ही आपको novel की भी अच्छी समझ आएगी। बिल्कुल इसी तरह के quiz मैंने आपके लिए हर chapter के बाद तैयार किए हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सारे ये quiz सबमिट करोगे। मैं इसकी फीडबैक आपको साथ ही साथ प्रोवाइड करता हूँ। तो स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि मैंने जितने भी quiz तैयार किए हैं वो आप सभी सबमिट करोगे और जो आने वाले quiz हैं वो भी आप साथ ही साथ सबमिट करते जाएंगे। ऐसा करने से आप अपने आप को एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छी तरह तैयार कर पाएंगे।
Certainly not at first. अब जेन एलिजाबेथ की इस बात से सहमत नहीं है। एलिजाबेथ ने कहा था कि मिस्टर बिंगले की बहनें मिस्टर बिंगले जैसी नहीं है, तो वो कह रही हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है, but they are very pleasing women when you converse with them, कि वो बहुत अच्छी स्त्रियां हैं। प्लीजिंग का मतलब यहाँ पे वही गुड नेचर जिसको आप कह सकते हैं, तो बड़ी गुड नेचर्ड पर्सन है जी। जब उनके साथ आप कन्वर्स करते हैं, कन्वर्स का मतलब टॉक, जब आप उनके साथ बातचीत करते हैं, ऐसा नहीं है, वो अच्छी स्त्रियां हैं। तो यहाँ पे बच्चों फिर हम रिवर्स प्रेजुडिस ही देखते हैं जेन की तरफ से। अब ये दोनों बहनों को एलिजाबेथ प्रेजुडिस के भाव से देख रही हैं, लेकिन यहाँ पे जेन इन दोनों बहनों के बारे में उनका विचार रिवर्स प्रेजुडिस की तरफ से है। Miss Bingley is to live with her brother and keep his house. अब मिस बिंगले तो अपनी ब्रदर के साथ रहेंगी और उनके घर की देखरेख करेंगी। And I am much mistaken if we shall not find a very charming neighbour in her. और मैं अपने आप को गलत मानूंगी अगर वो हमारी एक अच्छी पड़ोसन साबित नहीं हुई। यहाँ पे चार्मिंग नेबर का मतलब है गुड नेबर, अच्छा पड़ोसी। तो स्टूडेंट्स उन दिनों में ना जो हाउस की एक्टिविटीज़ होती थी, जैसे कि सर्वेंट्स की तनख्वाह देना और जो घर के कामकाज होते थे, उन सारों की देखरेख लेडीज़ करती थी। अब मिस्टर बिंगले की शादी तो नहीं हुई, तो ये सारा कामकाज मिस बिंगले ही देखती थी। तो इन दिनों इन लेडीज़ को जो घर का कामकाज देखती थी हम मिस्ट्रेस ऑफ द हाउस कहते थे। तो यहाँ पे Miss Bingley mistress of the house की तरह काम कर रही हैं जी नेदरफील्ड पार्क का। Mister Bingley inherited property to the amount of nearly a hundred thousand pounds from his father. Mister Bingley ने लगभग एक हजार थाउजेंड पाउंड्स की जो प्रॉपर्टी थी वो अपने फादर से इनहेरिट की थी। इनहेरिट का मतलब होता है बच्चों रिसीव द प्रॉपर्टी। जब ज़मीन जायदाद अपने माता पिता से किसी बच्चे की तरफ आती है तब हम ये इनहेरिट वाला वर्ड यूज़ करते हैं। तो इनको अपने फादर से कितनी जायदाद मिली जी? वन हंड्रेड थाउजेंड पाउंड्स। और ये बच्चों इतनी ज़्यादा ज़मीन थी, इस जायदाद से मिस्टर बिंगले को हर साल चार हज़ार से पाँच हज़ार पाउंड आते थे। इसके बारे में हमें chapter वन में पता चला था मिसेस बेनेट के जरिए। Who had intended to purchase an estate. अब उनके फादर के बारे में बताया गया है कि उनके फादर एक स्टेट खरीदना चाहते थे, but did not live to do it, लेकिन वो ऐसा करने तक जीवित नहीं रहे। एक्चुअली होता क्या था बच्चों कि जो अमीर लोग थे ना उन दिनों ज़मीन जायदाद बहुत खरीदते थे। स्टेट का मतलब होता है बच्चों ज़मीन, और ये आमतौर पे जो कंट्री एरिया होता था, देहात वाला एरिया होता था, ये वहाँ पे खरीदी जाती थी, जैसा कि मिस्टर डार्सी ने डर्बीशायर में स्टेट खरीद रखी थी। तो ऐसा ही काम मिस्टर बिंगले के फादर भी करना चाहते थे। यहाँ पे एक वर्ड आया है इंटेंडेड, जिसका मतलब होता है जी वांटेड, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाए और उनकी डेथ हो गई और वो सारी प्रॉपर्टी मिस्टर बिंगले को मिल गई। Mister Bingley intended it likewise, Mister Bingley भी ऐसा करना चाहते थे, लाइकवाइज का मतलब इसी तरह करना चाहते थे, वो भी स्टेट खरीदना चाहते थे। And sometimes made choice of his county, और उन्होंने ऐसा करने के लिए एक काउंटी भी उन्होंने सिलेक्ट कर ली थी, वो पसंद कर ली थी। इंग्लैंड है, ये काउंटीज में डिवाइडेड है एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था। तो इन्होंने भी कई काउंटीज देखी थी कि किसी काउंटी में मैं रूरल एरिया में जाके ज़मीन जायदाद खरीदूंगा, ये चाहते तो थे, but as he was now provided with a good house and the liberty of a manor, लेकिन क्योंकि अब इनके पास एक अच्छा घर भी था और इनको लिबर्टी ऑफ अ मैनर भी मिल गई थी। अब यहाँ पे बच्चों जो गुड हाउस है, ये किस घर की बात हो रही है जी? ये लंदन की बात हो रही है। लंदन में इनका एक अच्छा आलीशान घर था और इनको एक और चीज़ मिल गई थी, the liberty of a manor. Liberty of a manor बच्चों एक राइट था, एक हक था, और ये राइट किसका था जी? राइट टू शूट। उन दिनों जो अमीर लोग होते थे जी, उनको हंटिंग करने का, शिकार करने का अधिकार मिलता था, जिसको हम लिबर्टी ऑफ अ मैनर कहते हैं। ये बच्चों शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में कई बार क्वेश्चन आया है, आपको ये क्लियर होना चाहिए कि what do you mean by a liberty of a manor. हम इसको शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस में भी कवर करेंगे, लेकिन फिलहाल मैं आपको ये बता देता हूँ कि शिकार करने के अधिकार को लिबर्टी ऑफ अ मैनर कहते थे और ये सिर्फ अमीर लोगों को मिलता था गवर्नमेंट से, और ज़्यादातर ये जो पुरुष होते थे उनको मिलता था। तो इनको ये अब दोनों चीज़ें मिल गई थी। It was doubtful to many of those who best knew the easiness of his temper. बहुत सारे लोग जो मिस्टर बिंगले को जानते थे उनके मन में ये शक था, दे वर डाउटफुल। इनका जो स्वभाव है, टेम्पर है, ये बहुत ही इजी गोइंग है। इजी गोइंग वर्ड बहुत बार आया है मिस्टर बिंगले के लिए। इजी गोइंग का मतलब है बच्चों एक ऐसा इंसान जो ज़्यादा परवाह नहीं करता, जो ज़्यादा टेंशन ना ले, उसको कहते हैं। मिस्टर बिंगले ऐसे ही थे। तो उनको ये शक था, क्या शक था कि whether he might not spend the remainder of his days at Netherfield, कि वो अपने ज़िंदगी के बचे हुए दिन नेदरफील्ड पार्क में गुजारेंगे भी या नहीं, and leave the next generation to purchase, और परचेज करने के लिए, खरीदने के लिए जो एक मन बनाया हुआ था मिस्टर बिंगले ने कि मैं एक स्टेट खरीदूंगा, तो ये काम वो आने वाली पीढ़ियों के लिए छोड़ जाएंगे। ऐसा कई लोग कह रहे थे, क्योंकि उनको मिस्टर बिंगले के स्वभाव के बारे में पता था कि वो बहुत ज़्यादा किसी काम की टेंशन नहीं लेते। तो बच्चों यहाँ पे हमारे मन में एक क्वेश्चन उठता है कि अगर मिस्टर बिंगले ने कोई स्टेट खरीदनी ही नहीं थी तो फिर वो नेदरफील्ड पार्क करने के आए थे। नेदरफील्ड पार्क एक रूरल एरिया है, एक देहात वाला इलाका है, जहाँ पे आके उन्होंने नेदरफील्ड पार्क को रेंट में लिया था, किराए पे लिया था, उन्होंने खरीदा नहीं था। तो फिर यहाँ पे करने क्या आए थे अगर उन्होंने खरीदारी करनी ही नहीं थी? वो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ शिकार करने के लिए आए थे। एक्चुअली अगर आप टाइमलाइन देखें तो 12 अगस्त को ये नेदरफील्ड पार्क में आते हैं। हालांकि 12 अगस्त का जिक्र novel में नहीं है क्योंकि मैंने novel काफ़ी डिटेल में पढ़ा है और मैंने रिसर्च भी की है। तो ये 12 अगस्त को एग्जैक्टली नेदरफील्ड पार्क में रहने के लिए आते हैं और अगस्त में बच्चों हंटिंग सीजन की स्टार्ट हो जाती है। तो ये सिर्फ शिकार करने वाले मौसम में हंटिंग करने के लिए यहाँ पे आए थे। His sisters were very anxious for his having an estate of his own. अब यहाँ पे मिस्टर बिंगले की सिस्टर्स के बारे में बताया गया है कि मिस्टर बिंगले की जो सिस्टर्स हैं, दो सिस्टर हमें पता है जी, Mrs Hurst and Miss Bingley, तो वो बड़ी एंक्शियस हैं जी, उनको बहुत ज़्यादा चिंता है। यहाँ पे हम नर्वस लिख सकते हैं, इसका मतलब मिस्टर बिंगले की अपनी एक स्टेट होनी चाहिए, अपने खेत खलिहान होने चाहिए। तो बच्चों मैं यहाँ पे एक बात बताना चाहूँगा कि उन दिनों में ना एक बड़ा कॉन्सेप्ट पॉपुलर था जिसको हम कहते हैं लैंड जेंट्री। तो ये लैंड जेंट्री वाला कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा चलता था वहाँ पे कि जिसकी जितनी ज़्यादा ज़मीन होगी, जितनी ज़्यादा बड़ी स्टेट होगी, उसकी समाज में इज्जत भी उतनी बड़ी होगी। अब मिस्टर बिंगले तो सीरियस नहीं है स्टेट खरीदने में, ये हमने पता लगा लिया है, क्योंकि वो तो यहाँ पे सिर्फ हंटिंग करने के लिए ही आए हैं। लेकिन उसकी सिस्टर्स ऐसा नहीं सोचती। उनकी सिस्टर्स को ये चिंता है कि मिस्टर बिंगले की एक स्टेट होनी चाहिए, अगर हमारी स्टेट होगी तो हमारा समाज में रुतबा बढ़ेगा और इससे उनका भी, मिस बिंगले और मिसेस हर्स्ट का भी मान सम्मान बढ़ेगा। आप याद करें बच्चों कि जो मिस्टर डार्सी हैं उनकी एक डर्बीशायर में बहुत बड़ी स्टेट है जिससे उनको साल में टेन थाउजेंड पाउंड्स अ ईयर कमाई आती है। लेकिन हमें ये भी पता है कि मिस्टर बिंगले की कमाई कितनी है, चार हज़ार से पाँच हज़ार पाउंड, जैसे कि हमने ऊपर भी लिखी है। अमीर दोनों हैं, मैंने आपको इसके बारे में पहले भी बताया था। मिस्टर डार्सी खानदानी अमीर हैं, वो पीछे से चले आ रहे हैं, लेकिन जो मिस्टर बिंगले हैं ये खानदानी अमीर नहीं है। इनके फादर साहब ने कोई बिजनेस किया था, कोई ट्रेड का काम किया था, जिससे इन्होंने पैसे कमाए और वे अमीर बन गए, और वो जो प्रॉपर्टी थी वो मिस्टर बिंगले को भी मिल गई। हालांकि ये खानदानी अमीर नहीं है। एक्चुअली ना इस novel में बच्चों तीन तरह की फैमिलीज़ हैं और ये तीनों फैमिलीज़ का जो सोशल स्टेटस है वो अलग-अलग है। हालांकि तीनों जो फैमिलीज़ हैं ये मिडिल क्लास से रिलेटेड है। एक हमारा बड़ा क्वेश्चन बनता है, ये हम बाद में कवर करेंगे, वो क्लास बेस्ड क्वेश्चन बनता है। इस novel में तीन फैमिलीज़ हैं जी। एक तो मिस्टर डार्सी की है जो कि एरिस्टोक्रेटिक फैमिली है, हालांकि वो मिडिल क्लास में ही आती है। हमें पता है बच्चों के तीन तरह की क्लासेस होती हैं, एक होती है जी अपर क्लास, फिर मिडिल क्लास, फिर लोअर क्लास। मिस्टर डार्सी की जो क्लास है वो अपर मिडिल क्लास में है, और जो मिस्टर बिंगले की और मिस्टर बेनेट की जो फैमिलीज़ हैं ये दोनों मिडिल क्लास में आती हैं। मिस्टर बिंगले की जो सोसाइटी में इज्जत है वो सिर्फ पैसे के कारण ज़्यादा है, मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि जो बेनेट फैमिली है ये साल में 2000 पाउंड्स कमाते हैं। इनके पास ज़मीन है, मिस्टर बिंगले के पास अभी तक स्टेट नहीं है, लेकिन छोटी सी स्टेट बेनेट फैमिली के पास ज़रूर है, जिससे उनको कमाई 2000 पाउंड्स पर ईयर आती है। लेकिन उनका रुतबा समाज में इतना नहीं है जितना मिस्टर बिंगले का है, क्योंकि बिंगले की कमाई उनसे दुगनी है। इस माहौल में ना बच्चों लैंड जेंट्री का कॉन्सेप्ट बहुत चलता था कि जिसकी जितनी ज़्यादा ज़मीन, जितना ज़्यादा पैसा, उतनी ज़्यादा इज्जत। इसी कारण मिस्टर बिंगले की दोनों बहनें चाहती थी कि उसके पास स्टेट हो, but though he was now established only as a tenant, Miss Bingley was by no means unwilling to preside at his table. परंतु क्योंकि अब मिस्टर बिंगले ने नेदरफील्ड पार्क में अपने आप को सिर्फ एक टेनेंट की वजह से, टेनेंट के लिहाज से इस्टेब्लिश कर लिया था, वो तो सिर्फ किराएदार बन गया था ना वहाँ पे, तो अब मिस बिंगले किसी भी कीमत पर घर को रूल करना चाहती थी। यहाँ पे to preside at his table का मतलब है टू रूल द हाउस। मैंने आपको इसके बारे में पहले भी बताया था कि उन दिनों में जो लेडीज होती थी वो घर की जो एक्टिविटीज होती थी उनको देखती थी। Miss Bingley already mistress of the house का काम कर रही थी और वो अपना ये वाला स्टेटस किसी भी कीमत पे छोड़ना नहीं चाहती थी। Nor was Mrs Hurst. Mrs Hurst भी वैसी ही थी, who had married a man of more fashion than fortune, जिसने एक ऐसे इंसान के साथ शादी करवाई थी जिसके पास फैशन ज़्यादा था लेकिन उसके पास पैसा नहीं था। अब फॉर्च्यून का मतलब यहाँ पे बच्चों वेल्थ है और फैशन का मतलब जो शो ऑफ करता है उसकी बात की गई है। तो यहाँ पे किस मैन की बात हो रही है जी? मिस्टर हर्स्ट की बात हो रही है। मिस्टर हर्स्ट के बारे में हमने पहले भी कहा था कि वो एक नाम के ही जेंटलमैन थे और यहाँ पे एक और उनके लिए वर्ड्स यूज हुए हैं, he was a man of more fashion than fortune, less disposed to consider his house as her home when it suited her. अब मिसेज हर्स्ट भी इस घर को, मिस्टर बिंगले के घर को अपना घर बताने के लिए पूरी तरह से तैयार थी। लेस डिस्पोज टू का मतलब है टू बी रेडी, जब भी उन्हें मौका मिलता। अब इस लाइन से हमें बच्चों एक बात तो क्लियर हो गई, मिस्टर बिंगले अपने घर के प्रति सीरियस नहीं है, लेकिन उनकी दोनों बहनें बहुत सीरियस हैं। वो दोनों बहनें इस घर पे अपना एक तरह का हक जमा रही थी। ये बात उन दिनों में भी चलती थी और ये बात आजकल भी चलती है। Mister Bingley had not been of age 2 years when he was tempted by an accidental recommendation to look at Netherfield House. Mister Bingley को अभी एडल्ट हुए 2 साल ही हुए थे जब उनको अचानक एक सुझाव आया कि वो नेदरफील्ड हाउस की तरफ देखें। अब यहाँ पे बच्चों एक फ्रेज आया है टू कम ऑफ एज। यहाँ पे आया ना बीन ऑफ एज, एक्चुअली एक फ्रेज होता है टू कम ऑफ एज, इसका मतलब होता है एडल्ट होना। एक्चुअली उन दिनों में बच्चों एडल्ट एज मानी जाती थी 21 साल। तो इसका मतलब ये हुआ कि मिस्टर बिंगले को 2 साल हो गए थे एडल्ट होने पे, यानी कि इस समय उनकी एज है जी 23 इयर्स। तो 23 साल के थे जी जब उनको नेदरफील्ड हाउस के बारे में सुझाव आया। He did look at it, उन्होंने इसको देखा, and into it for half an hour, और वो वहाँ पे आधा घंटा रहे। हाफ एन आवर मतलब 30 minutes. Was pleased with the situation, और वो इसको देख के बहुत ज़्यादा प्लीज्ड हुए, मतलब खुश हुए।
एंड द प्रिंसिपल रूम्स, जो इस घर के मुख्य कमरे थे उनको उन्होंने देखा। Satisfied with what the owner said in its praise, owner ने, मालिक ने जो भी इसके बारे में बताया उससे वो संतुष्ट हुए। हमें chapter 1 में पता चला था कि उनकी बात मिस्टर मॉरिस से हुई थी, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि यहाँ पे मिस्टर मॉरिस का जिक्र आया जी। एंड टुक इट इमीडिएटली, और उन्होंने इस घर को बड़ी जल्दी एकदम ले लिया। अब यहाँ पे मिस्टर बिंगले की इजी गोइंग वाली जो पर्सनैलिटी है ना, उसके बारे में हमें फिर पता चलता है। अगर हमने स्टेट खरीदनी हो तो हम आधे घंटे में स्टेट नहीं खरीदेंगे क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा पैसा लगाना है। उन्होंने आधे घंटे में क्या देखा होगा घर में? उन्होंने कुछ नहीं देखा। उन्होंने यहाँ पे देखा जी कि नेदरफील्ड पार्क के इर्द गिर्द बहुत बड़ा जंगल है, वहाँ पे मैं बढ़िया तरीके से अपनी हंटिंग करूँगा, शिकार करूँगा। उनको ये घर सिर्फ और सिर्फ हंटिंग के पर्पज से पसंद आया था और उन्होंने इस घर को लेने में आधा घंटा भी नहीं लगाया। Between him and Darcy there was a very steady friendship in spite of a great opposition of character. तो बच्चों, इस पैराग्राफ में हमें मिस्टर डार्सी और मिस्टर बिंगली की पर्सनैलिटी के बारे में काफ़ी कुछ जानने का अवसर मिलता है। तो यहाँ पे बताया गया है कि मिस्टर बिंगले, हिम यहाँ पे मिस्टर बिंगले को कहा गया है, मिस्टर बिंगले और मिस्टर डार्सी की जो फ्रेंडशिप थी, दोस्ती थी, वो बहुत ही स्टेडी थी। स्टेडी का मतलब होता है बच्चों फर्म या मजबूत, बहुत ही मजबूत फ्रेंडशिप थी। हालांकि उनकी जो पर्सनैलिटी थी वो बिल्कुल अलग थी। In spite of a great opposition of character. यहाँ पे ऑपोजिशन ऑफ करेक्टर का मतलब है डिफरेंट पर्सनैलिटी। दोनों की पर्सनैलिटी बहुत ही डिफरेंट है। ये तो बच्चों हमें पता ही है, हमें थर्ड chapter में काफ़ी ये क्लियर हो गया था। Bingley was endeared to Darcy by the easiness, openness and ductility of his temper. अब बिंगले डार्सी को इसलिए पसंद थे क्योंकि वो बहुत ही इजी गोइंग थे। ये काफ़ी बार आ चुका है, इजी गोइंग का मतलब जो बहुत ही ज़्यादा बेपरवाह इंसान हो, कोई ज़्यादा टेंशन ना ले। ओपननेस के बहुत ही ज़्यादा ओपन थे, हर एक इंसान से घुलते मिलते थे जी वो। And ductility of his temper, और उनका जो स्वभाव था वो बहुत ही फ्लेक्सिबल था। फ्लेक्सिबल का मतलब कि वो एकदम मान जाते थे, अगर कोई उनको समझाता था तो वो समझ जाते थे। तो यहाँ पे मिस्टर बिंगले की हमें पर्सनैलिटी के तीन ट्रेड्स मिलते हैं कि वो बहुत ही ईजी गोइंग हैं, ओपन हैं और बहुत ही अपने टेम्पर में फ्लेक्सिबल हैं। Though no disposition could offer a greater contrast to his own. हालांकि इन तीनों में से कोई भी क्वालिटी, यहाँ पे डिस्पोजिशन का मतलब है बच्चों क्वालिटी, जो तीन क्वालिटी का जिक्र आया है कौन कौन सी, easy going, openness and flexibility. तो ये तीनों क्वालिटीज हमें मिस्टर डार्सी के करैक्टर में नजर नहीं आती। And though with his own he never appear dissatisfied, और क्योंकि उनमें ये तीनों क्वालिटीज नहीं हैं, वो कभी भी डिससेटिस्फाइड भी हमें नहीं दिखते, कभी हमें असंतुष्ट नहीं दिखते कि मेरे में ये तीनों क्वालिटीज नहीं है। इन तीनों क्वालिटीज को वो मिस्टर बिंगले में पसंद करते थे। तो इन लाइनों में हमें ये पता चलता है कि मिस्टर डार्सी और मिस्टर बिंगले कितने ज़्यादा डिफरेंट पर्सनैलिटी के मालिक हैं। On the strength of Darcy's regard Bingley had the firmest reliance and of his judgement the highest opinion. अब हमें ये तो पता लग गया कि मिस्टर डार्सी को मिस्टर बिंगले क्यों अच्छे लगते हैं। अब इन लाइनों में हमें ये पता चलेगा कि मिस्टर बिंगले को मिस्टर डार्सी क्यों अच्छे लगते हैं। मिस्टर डार्सी की स्ट्रेंथ क्या है, उनका मजबूत पक्ष क्या है। बिंगले उनमें एक फर्मेस्ट रिलायंस देखते थे। फर्मेस्ट जिसको हम बहुत ही पक्की कहते हैं, और रिलायंस का मतलब होता है बच्चों फेथ, विश्वास। बिंगले का डार्सी पे एक बहुत पक्का विश्वास था, और वो विश्वास किसमें था? उसकी जजमेंट में और उसकी ओपिनियन में। बिंगले ये मानते थे कि मिस्टर डार्सी की जो ओपिनियन होती है, जो विचार होता है किसी के बारे में, वो बहुत ही अच्छा होता है, और उनकी जो जजमेंट होती है किसी के बारे में भी वो अपना निर्णय देते हैं, वो बहुत अच्छा होता है। तो इन बातों का रिगार्ड मिस्टर बिंगले करते थे जी मिस्टर डार्सी के लिए। In understanding Darcy was the superior. अगर कोई बात समझने वाली हो, अंडरस्टैंडिंग समझने वाली बातों में डार्सी ज़्यादा अच्छे थे, सुपीरियर थे मिस्टर बिंगले से, क्योंकि यहाँ पे डार्सी की तुलना मिस्टर बिंगले से हो रही है, इसीलिए सुपर की जो सेकंड डिग्री है सुपीरियर लगाई गई है। Bingley was by no means deficient. Bingley किसी भी तरह से अंडरस्टैंडिंग में डेफिशिएंट नहीं थे। डेफिशिएंट का मतलब होता है बच्चों नॉट हैविंग समथिंग। जब कोई चीज़ किसी के पास ना हो तब हम ये वाला वर्ड यूज़ करते हैं। इसका मतलब ये नहीं था कि बिंगले में समझ की कमी थी, बट डार्सी वाज क्लेवर, लेकिन डार्सी क्लेवर थे। अब यहाँ पे क्लेवर को आप नेगेटिव सेंस में मत लीजिएगा, क्लेवर का मतलब यहाँ पे है स्मार्ट, कि अंडरस्टैंडिंग में मिस्टर बिंगले से मिस्टर डार्सी ज़्यादा स्मार्ट थे, वो ज़्यादा अच्छी तरीके से बातों को समझ लेते थे। अब इन दो लाइनों में हमें मिस्टर डार्सी के दो मजबूत पक्ष पता चलते हैं पर्सनैलिटी के, कि उनकी जजमेंट बहुत अच्छी थी, उनकी ओपिनियन बहुत अच्छी थी और वो अंडरस्टैंडिंग भी बहुत अच्छे तरीके से करते थे। लेकिन साथ ही साथ अब उनके पर्सनैलिटी के कुछ नेगेटिव ट्रेट्स भी हमें पता चलेंगे। He was at the same time haughty, reserved and fastidious. लेकिन वो साथ ही हॉटी भी थे। हॉटी का मतलब होता है बच्चों प्राउडी, अहंकार था जी उनमें बहुत ज़्यादा, रिजर्व थे, बहुत ज़्यादा घुलते मिलते नहीं थे, एंड फास्टिडियस, और वो बहुत ही मुश्किल से किसी भी बात से खुश होते थे। फास्टिडियस वर्ड बच्चों थर्ड chapter में भी आया था, पार्टी में जब मिस्टर बिंगले ने मिस्टर डार्सी के लिए यूज़ किया था। फास्टिडियस का मतलब होता है बच्चों डिफ़िकल्ट टू प्लीज़। जब कोई इंसान बहुत मुश्किल से खुश हो किसी चीज़ से तब हम फास्टिडियस शब्द यूज़ करते हैं। And his manners though well bred were not inviting. और उनके जो भी तौर तरीके थे, मैनर्स थे, स्वभाव था, वो चाहे वेल ब्रेड था। वेल ब्रेड का मतलब कि उनकी एजुकेशन तो अच्छी थी मिस्टर डार्सी की, लेकिन वो इनवाइटिंग नहीं थे। इनवाइटिंग का मतलब लोग उन तौर तरीकों को झेल नहीं पाते थे। एक्चुअली मिस्टर डार्सी में कमी क्या थी कि वो बहुत कम बोलते थे। अगर कोई उनके पास जाके उनको हेलो कहेगा, वो बड़े अदब से उसको हेलो भी बोलेंगे, लेकिन उसके बाद बातचीत नहीं होती थी, उनकी तरफ से पहल नहीं होती थी। यहाँ पे इसी बात का जिक्र किया गया है। उनके गुड मैनर्स थे, लेकिन लोग उन्हें पसंद नहीं करते थे। In that respect his friend had greatly the advantage. लेकिन इस मामले में उनके जो फ्रेंड है मिस्टर डार्सी हैं, उनको एडवांटेज थी, उनको फ़ायदा था। किस मामले में? मैनर्स के मामले में, क्योंकि मिस्टर बिंगले के जो मैनर्स थे वो इनवाइटिंग थे और मिस्टर डार्सी के मैनर्स अनइनवाइटिंग थे। यहाँ पे ये बात कही गई है। Bingley was sure of being liked wherever he appeared. ये पक्की बात थी कि बिंगले जहाँ भी जाएंगे उनको पसंद किया जाएगा। बीइंग लाइक्ड, जहाँ पे भी वो जाएंगे लोग उनको पसंद करेंगे। Darcy was continually giving offence, लेकिन डार्सी जहाँ भी जाएंगे लोग उनको पसंद नहीं करेंगे। गिविंग ऑफेंस का मतलब होता है जब लोग आपको पसंद नहीं करते, आपको डिसलाइक करते हैं। तो स्टूडेंट्स, इस पूरे पैराग्राफ में मिस्टर डार्सी और मिस्टर बिंगले, जो कि दोनों आपस में बहुत अच्छे फ्रेंड हैं, उन दोनों की पर्सनैलिटी का डिफरेंस हमें बताया गया है। character sketch लिखने में ये बातें हमें बहुत हेल्प करेंगी। हम इनको बहुत ही इजी सेंटेंसेस में अपने क्वेश्चन के आंसर में शामिल करेंगे जब हम ये वाले questions कवर करेंगे। The manner in which they spoke of the Meryton Assembly was sufficiently characteristic. अब इस पैराग्राफ में हमें मिस्टर बिंगले और मिस्टर डार्सी के बारे में और बहुत चीज़ें जानने का मौका मिलता है। तो ये अवसर हमें कैसे मिलता है? क्योंकि वो आपस में मेरिटन असेंबली जो हुई है उसके बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। तो बच्चों, मेरिटन असेंबली ये वही बॉल है जो मेरिटन हॉल में हुई थी, chapter 3 में इसका जिक्र आया था। इसका हम एक बड़ा essay टाइप क्वेश्चन ज़रूर करेंगे क्योंकि it is one of the most important incidents in the novel. तो मेरिटन असेंबली के बारे में जैसे उन्होंने बोला दोनों पर्सन्स ने, उससे हमें पता चल जाता है कि ये दोनों कितने डिफरेंट हैं। सफिशिएंटली कैरेक्टरिस्टिक का मतलब है कि how different दे वर, कि उनकी नेचर कितनी डिफरेंट है आपस में, कितना अंतर है उन दोनों में। तो पहले बिंगले के बारे में है जी कि Bingley had never met with pleasanter people और प्रेटियर गर्ल इन हिज लाइफ। तो बिंगले तो ये कह रहे हैं वो अपनी ज़िंदगी में इतने अच्छे लोगों से या इतनी खूबसूरत लड़कियों से कभी नहीं मिले। ये वो मेरिटन असेंबली की बात कर रहे हैं कि मुझे इतने अच्छे पर्सन्स वहाँ पे मिले और इतनी खूबसूरत लड़कियाँ मिली, मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं देखी। Everybody had been most kind and attentive to him. वो ये भी कह रहे हैं कि हर कोई बहुत ही ज़्यादा काइंड था, बहुत ही अच्छे थे जी वो, और सभी ने उनकी तरफ ध्यान भी दिया। There had been no formality, no stiffness. उनमें किसी तरह की फॉर्मेलिटी नहीं थी। फॉर्मेलिटी का मतलब होता है बच्चों, हिंदी में इसको हम औपचारिकता कहेंगे। जब हम किसी पर्सन के लिए ये कहें कि वो बिल्कुल सीधा साधा है, तब हम ये वाले वर्ड्स यूज़ करते हैं। और किसी तरह की उनमें अकड़ भी नहीं थी। स्टिफनेस का मतलब यहाँ पे आप हार्श कह सकते हो कि कोई अकड़ उनको किसी भी पर्सन में नज़र नहीं आई। He had soon felt acquainted with all the room. और वो रूम में जब गए, मेरिटन हॉल के रूम में जब गए, तो वो सभी के साथ परिचित हो गए। एक्वेंटेड विद का मतलब है जी फैमिलियर विद, कि सभी के साथ जाते ही उनकी जान पहचान हो गई। And as to Miss Bennet he could not conceive an angel more beautiful. और ख़ास तौर पे उन्होंने मिस बेनेट के लिए तो ये कहा कि वो तो उनको परियों जैसी खूबसूरत लगी। एंजल का मतलब यहाँ पे हम परी कह सकते हैं बच्चों, कंसीव का मतलब है जी अंडरस्टैंड्स। अब किस मिस बेनेट की बात हो रही है जी? मिस बेनेट यहाँ पे जेन को कहा जा रहा है, क्योंकि जेन के साथ उन्होंने दो बार मेरिटन हॉल में डांस किया था, तो जेन उनके लिए एक एंजल की तरह लगी। अब इसके बाद जो लाइंस आ रही हैं बच्चों, वो डार्सी के विचार आ रहे हैं कि उनके मेरिटन असेंबली के बारे में क्या विचार है। Darcy on the contrary had seen a collection of people in whom there was little beauty and no fashion. On the contrary का मतलब होता है इसके विपरीत। इसके विपरीत डार्सी ने जो मेरिटन हॉल में जो लोग उनको मिले, उनमें ना तो किसी तरह की ब्यूटी उनको नज़र आई, कोई लड़की उनको पसंद नहीं आई, और ना ही उनमें कोई फैशन नज़र आया। हमें पता है बच्चों कि मिस्टर डार्सी एक एरिस्टोक्रेटिक फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो उनको अपने तरह का, अपने लेवल का कोई पर्सन मिला ही नहीं, तो उन्हें कोई पसंद नहीं आया। For none of whom he had felt the smallest interest, किसी में भी उन्होंने थोड़ी सी भी दिलचस्पी नहीं दिखाई, किसी पर्सन में भी नहीं दिखाई smallest interest. And from none received either attention और प्लेजर। अब क्योंकि किसी में उन्होंने दिलचस्पी नहीं दिखाई, किसी के साथ इंट्रोड्यूस नहीं हुए, तो किसी ने भी आके उनकी तरफ ध्यान नहीं दिया और किसी तरह का उनको कोई खुशी भी नहीं मिली उस हॉल में। जब वो खुद ही किसी के पास इंट्रोड्यूस होने नहीं गए तो कोई भी इंट्रोड्यूस होने के लिए उनके पास नहीं आया। तो मेरिटन हॉल की असेंबली के बारे में मिस्टर डार्सी के विचार बिल्कुल नेगेटिव थे, बिंगले के विचार इसके विपरीत बिल्कुल पॉजिटिव थे। Miss Bennet he acknowledged to be pretty. जहाँ तक मिस बेनेट मतलब कि जेन की बात है, जिसकी बात पहले मिस्टर बिंगले ने की थी, जिनको वो एक एंजल की तरह लगी थी, तो मिस बेनेट उनको प्रिटी तो लगी, प्रिटी का मतलब ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल तो लगी। इसके बारे में तो उन्होंने थर्ड chapter में भी कहा था मिस्टर बिंगले को कि पूरे हॉल में सबसे खूबसूरत लड़की के साथ तो आप ही डांस कर रहे हो, तो उनको वो प्रिटी तो लगी। लेकिन हमें पता है कि मिस्टर डार्सी की नेचर कैसी है। उनकी नेचर है जी fastidious, fastidious difficult to please, जो किसी भी बात से खुश नहीं होते। तो उन्होंने जेन में भी एक ना एक नुक्ताचीनी कर दी, तो वो क्या थी जी, but she smile too much, कि वो बहुत ज़्यादा स्माइलिंग करती हैं, वो बहुत ज़्यादा मुस्कुराती हैं। तो ये बात उन्होंने जेन के लिए कह दी। तो स्टूडेंट्स, इसी के साथ हमारी chapter 4 की कॉम्प्रिहेंसिव analysis विद explanation ख़त्म होती है। उम्मीद है कि आपको ये सारा chapter बहुत अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि मैंने इस chapter फोर के टेक्स्ट के बेस के ऊपर एक ऑनलाइन quiz भी आपके लिए डेवलप किया है। इसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप इस quiz को ज़रूर अटैम्प्ट करें, इसको सबमिट करें। मैं आपको इसकी फीडबैक साथ ही साथ प्रोवाइड करता हूँ। chapter के एंड में मैं आपको मेरे द्वारा बनाए हुए इस novel की सीरीज़ के बाकी सभी वीडियोस के लिंक स्क्रीन के ऊपर शेयर कर रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम इस chapter के जो एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि ऐसे टाइप क्वेश्चन बनता है जी, the first ball at Meryton Hall, इसको डिस्कस करेंगे, जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फिर मिलते हैं जी, धन्यवाद।